तो यहां पर बात कर लेते हैं एक्सपाजर ट्रेंगल की जिसके इंदर आता है आएशो शेटर स्पीड एपर्चर यहां पर इन तीनों का कॉंबिनेशन बहुत ज़रूरी है एक बड़िया फोटो के लिए अगर हम इसे सिंपल वे में समझाए तो आप समझ लीजिए कोई सब Bonus मालें पर माल लेजिए कि नमक जाता ही रोटा था या मेड़िय्य जादा हो जाती है तो यहां अगर यहां पर ऐसे बचानफ म्सरे टोली है लेकिन एक चीज और है कि कुछ-कुछ फोटो यहां लिए है कि कुछ-कुछ सब्जेयां ऐसी होती है जो फोटोग्राफिय में तो हम परlagas एक त esbyemyo यहां फिर्ट की बात होती है कि कहीं हमारको जफ़ाई आएसो चाहिए होता है, तो यहाँ पर वह फोटो स्किल में आ जाती है, और उसकी आगे हम बात करेंगे, तो चलिए पहले देख लेते हैं, क्या है आएसो, तो आएसो को देखने के लिए हम चलते हैं, पहले लाइव विव में, और यहाँ पर हम ले जाते हैं आपको स्क्रीन तो यहां पर यह exposure metering है अगर नीचे जाएगा negative में तो under exposure उपर जाएगा तो over exposure बताएगा और आधर आप चीज़ा देखी सकते हैं तो चली ISO पर जाते हैं हमारी preference होती है आटो आटो से निकलते हैं अभी और आपको दिखाते हैं कि किस तरह से यह work करता है तो जैसे हम 100 पर गए तो हमारी फोटो जो है background जो है वो under exposed दिखा रहा है और यहां जैसे जैसे ISO को bump करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं जो light sensitivity है वो बढ़ती जारी है बढ़ती जारी है बढ़ती जारी है और बढ़ती जारी है और यहां पर अब यह situation आ गए है कि फोट आप जितना ओवर एक्सपोज है और यहां पर जो noise है वो कितनी आ चुकी है साथे साथ जो crispness है वो भी खतम हो चुकी है तो आप जितना higher ISO बजाएंगे वितनी आपको noise वितनी ही कम sharpness आपको मिलेगी परन्दू एक चीज़ है कि हर camera में यह differ करता है मान लिजिए आपका camera higher end तो वहां पर आपकी जो noise और जो sharpness है वो आपको balance देखनो मिलेगी जादा थीक ठाक से बैलेंस कर लेता है तो सारग game है camera body without sensor का तो किस तरह से यहां पर आपकी camera body और sensor है वो किस तरह से work करता है वो आपको देखना होगा तो यहां पर हम और photo दिखाएं तो यह photo है under exposed और यहां पर आप देख सकते हैं crispness तो छोड़ी देजिए कुछ दिखी नहीं रहा है परंदो यहां noise जो है वो कितरी कम है और यहां आप देख सकते हैं एक मसाला गडबर हुआ और सारी चीज़े बिगड़ गए वहीं एक मसाला जादा हुआ तो सारी चीज़े बिगड़ गए अब यहां पर एक perfect exposed photo दिखाएं तो यहां पर आप देख सकते हैं सब पढ़िया है परंदो यहां थोड़ा bright बता रहा है परंदो और आल तब भी देखेंगे कि यहां photo जो है वो बहुत अच्छी आई है noise तब भी कम है और sharpness जो है वो जादा अच्छी देखनों मिल रही है तो ISO इस तरह से work करता है और ISO एक artificial way है आपकी photo को bright करने के लिए तो यह है ISO और हम कह जो है aperture तो aperture एक तरीके से के लिए कि lens में वो आखे हैं जिसकी pupils को आप छोटा बड़ा कर सकते हैं तो यहां पर जब हम बात करते हैं aperture की तो यहां पर lens से आपकी light आती है sensor में और वो photo को exposed करती है और यहां पर जब हम f2.8 पर जाते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं background और foreground जो है वो आपको पूरा defocus देखने में लगा परन्तु जो आपका object है वो बड़िया तरीके से focus में देख रहा है और और बड़िया लग रहा है अगर इससे और अच्छे से समझाए तो यहां पर यही वाली photo देखिए यहां पर पीछे के background foreground बिकुल जो है defocus है परन्तु ज देख सकते हैं जो background है और foreground है वो जादा exposed हुआ है साथ यहां पर जो में चीज़ पर हम फोकस कर रहेते हैं वह भी बड़िया तरीके से focus हुई है यहां पर एक और चीज़ समझाना चाहेंगे कि जब हम aperture को bum करते हैं तो यहां पर pupils को हम छोटा कर रहे हैं तो यहां हम मान लीज़े 32 पर गए तो यहां पर जो वो pupil है वो कम से हम इतनी हो चुकी है आप फोटो देख सकते हैं फोटो में आपको ज्यादा अच्छे समझना आ कि हमार को हमारा shutter speed चेंज करना पड़ेगा ताकि हम यहां पर ज्यादा अच्छे से फोटो कैप्चर कर सकें और background, foreground, foreground साथी साथ जो हमारा object है वो पूरा हड़ एक चीज़ फोकस में रहे और ज्यादा अच्छे से दिखें तो यह हुगई आपका aperture अभी aperture को हम डाउन करते ह और ले जाते हैं F2.8 पर अब बात कर लेते हैं यहां पर shutter speed ही तो shutter speed को जैसे ही आप low पे ले जाते हैं तो यहां पर आपको long exposure वाली photo मिलेगी कुछ इस प्रकार से तो यहां पर अगर आप चाते हैं long exposure वाली photo लेना या night में आप star trails लेना चाते हैं तो यहां पर lower shutter speed आपके लिए अच्छी होगी कुछ इस प्रकार से आप यहां पर lower shutter speed आपको देखने मिलेगा वहीं जब हम higher shutter speed पर जाते हैं तो यहां पर light में changes आएंगे पर उसके साथ-साथ यहां पर क्या होगा कि जो आपका object है वो वितना ही freeze होगा तो माल लिए अगर कोई bird उड रही है और fast object movement की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि जितना fast आपका shutter speed होगा वितना अच्छा होगा और यहां पर जब हम बात करते हैं small birds की जैसे sunbird होगई और कुछ इस प्रकार से अगर आप photo लेना चाते हैं तो हम prefer करते हैं कि आप 2500 या उसके उपर यहां पर shutter speed रखिए ताकि यहां पर एक बड़ी आप freeze movement आप create कर सकते हैं वहीं अगर आप play करना चाते हैं तो वहीं आप lower shutter speed पर जाएए उससे focus में रखिए और देखिए क्या आप वह photo मिलती है Shutter speeds के अंदर में कुछ और चीज़ों पर ही हां Shutter speeds के अंदर में कुछ और चीज़ों पर यहां बात करना पसंद करूँगा जैसे कि जब आप यह देखते हैं one fraction eight thousand तो यहां पर जो one है वो full second को बताता है और जब हम बात करते हैं one fraction eight thousand की तो यहां eight thousand of a second याने एक सेकंड का हजारवा हिस्सा एक सेकंड का आठ हजारवा हिस्सा में हाँ फोटो होगी तो जो Shutter की closing speed हो बहुत ही quick बहुत ही fast होने वाली है और यहां पर जो भी आप capture कर रहे हैं वह एकदम freezing moment में आपको मिलेगा वहीं जब हम slower shutter speed की बात करते हैं one fraction two की तो यहां हम बात कर रहे हैं half of a second और यहां पर जो तो कुछ इस प्रकार से आपका shutter speed ISO और aperture करता है और इन तीनों का combination बहुत जरूरी है यहां पर हम एक चीज़ बता रहे थे कि कभी कवार हमें कोई चीज कोई सब्जी होती है कुछ चीज होती है जिसके अंदर नामक या मिर्चीज ज्यादा पसंद होती है तो वैसे ही इसके अंदर भी हम कर सकते हैं और कभी कवार हमार को और exposed photo बहुत अच्छी मिल जाती है कुछ इस प्रकार से वहीं कभी कवार हमार को लगता है कि अंदर exposed photo चाहिए कुछ इस प्रकार से तो आजपस का जो चीज़े हैं वो बिल्कुल अंदर exposed है और जो object है वो बड़िया तरीक से आप पे लिट हो रहा है या बोल लीज़े कि उस पर light पड़ रही है तो कुछ इस प्रकार से आपको situation के साब से अपने ISO shutter speed and aperture के साथ work करना होगा तो बहार निकलिए केमरा उठाई है रोज आप 5-6 फोटो लीजिए और जितना हो सके ट्राइ किजिए कि छोटे object से start किजिए याने चो चोटी चोटी बर्ड्स हो गई चोटी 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 अनिमल्स हो गए उनको capture करने की कोशिश किजिए ताकि आप अपने aperture, ISO, shutter speed पर यहां अच्छ से work कर स और help करूआ और यहां पर try करूआ कि एक वीडियो अलग से बनाओ जिसके अंदर और अच्छ से इसको समझा सकूँ, तो चली आगे बढ़ते हैं और आगे और चीज़ों की हां बात करते हैं